खीरे और ककड़ी से तो आपने कई तरह के सैलेड और रायते बनाए होंगे। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम रोस्टेड कुकम्बर की एक बहुत ही लाजवाब और बहुत ही शानदार रेसिपी, जिसे देखने के बाद आप ज़रूर बनाएंगे और इसके साथ ही बनाएंगे एक स्पेशल सा मसाला। तो चलिए बनाते हैं मिलके। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो सॉफ्ट से खीरे, एकदम बड़े बड़े बीज वाले नहीं लेने हैं खीरे, एकदम सॉफ्ट वाले खीरे लेने हैं। और इसको हमें छीलना बिल्कुल भी नहीं है, इसको हम डायरेक्टली रखेंगे गैस पर और फ्लेम को मीडियम टू लो में एकदम अच्छी तरह से खीरे को सेकना है। खीरे को एकदम अच्छे से सेकना है ताकि ऊपर से एकदम ये इसके छिलके एकदम अच्छे से सिक जाएं और अंदर से भी लगभग ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट तक कुक करना है। बस इतना ही पकाना है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है। और ये बहुत अच्छे से कुक हो गया है, ये देखिए, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि खीरे अच्छी तरह से सिक चुके हैं, इनके जो छिलके हैं ना वो अच्छे से एकदम सिक गया है। अब हम इनको ठंडा करेंगे कुछ देर। तो अब ये ठंडा हो गया है, तो अब किसी भी चाकू से इस तरह से हल्के हाथों से इसके छिलके हटा लेने हैं और इनको धोना बिल्कुल भी नहीं है। इसमें जो स्मोकी सा फ्लेवर आएगा ना वो और ज़्यादा मज़ेदार बनाएगा, इसलिए इनको धोना नहीं है, ऐसे ही बनाना है। और इसके जो साइड से इसको हम काट के हटा देंगे और सेम इसी तरह से हम दूसरे जो खीरे हैं उसको भी छील लेंगे। अब इसको क्या करना है ना, जो मोटे वाले ग्रेटर है ना उससे हमें इसे कद्दूकस करना है ताकि थोड़े से मोटे बड़े बड़े इसके लच्छे निकलेंगे ना तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर आप बारीक वाले से करेंगे ना तो ये एकदम मैसी सा हो जाएगा, एकदम प्यूरी तरह हो जाएगा, प्यूरी की तरह। तो अगर आपके पास ग्रेटर नहीं है तो आप मिक्सी में भी इसे हल्का सा चलाकर इसको ये कर सकते हैं, दरदरा पीस सकते हैं। तो इसे मोटा पीस सकते हैं मिक्सी जार में भी। चलिए अब हम ये सारे चीज़ कद्दूकस कर लिए हैं, देखिए। चलिए अब हम इसके लिए एक स्पेशल सा मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है और इस पर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा और एक टेबल स्पून डालेंगे सौंफ। आप कोई सा भी सौंफ डाल सकते हैं, चाहे तो बारीक वाला या फिर मोटा वाला सौंफ, कोई भी डाल सकते हैं। और हाफ टेबल स्पून डालेंगे काली मिर्च के दाने और सेम क्वांटिटी में डालेंगे अजवाइन। आपको अगर अजवाइन नहीं पसंद है तो आप यहाँ अजवाइन हटा सकते हैं। और इसके साथ थोड़े से मैंने कलौंजी भी डाले हैं, लेकिन अजवाइन डालने से इसमें थोड़ा सा टेस्ट भी बढ़ता है और थोड़ा हेल्दी भी हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, इन्हें धीमी आंच पर इन्हें भूनेंगे। मसाले को जब तक भूनना है ना कि तब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए और हल्की हल्की सी इसमें से खुशबू ना आने लगे तब तक इसे भूनना है। और लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं, ये चारों तरफ से एकदम बढ़िया से सिकनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि मसाले एकदम अच्छे से भुना गया है, इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। और बहुत ज़्यादा देर तक पकाएंगे ना तो ये जल जाएंगे मसाले, तो इसलिए अब मसाले को अब हम निकाल लेंगे। अब तुरंत ही हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि इसमें रहेगा तो मसाला जलने का ज़्यादा चांस होता है। और इस तरह से प्लेट में निकाल के रख देंगे, थोड़ी देर ठंडा होने देंगे मसाले को। और जैसे ही मसाला ठंडा हो जाएगा हम इनको पीसेंगे। इसके लिए हमें लेना है एक साफ़ और सूखा हुआ मिक्सी जार और इसमें हम ये सारे मसाले डाल देंगे। और ध्यान रहे कि मसाला ठंडा होने के बाद ही हमें पीसना है।
थोड़ा सा कोर्सली हमें मसाला पीसना है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बाउल में। और ये जो मसाला मैंने बनाया है ये रायते का मसाला है। किसी भी तरह का रायते हो, चाहे वो खीरे का हो, बूंदी का हो या फिर लौकी का हो, इस मसाले को आप डालिएगा और इसका टेस्ट देखिएगा, एकदम लाजवाब इसका टेस्ट होता है। तो इस मसाले को आप ज़्यादा भी बना कर रख सकते हैं। इसे मैंने कांच के जार में रखा है और इसमें रखने से न लंबे समय तक मसाले फ्रेश रहते हैं। तो हम इसे साइड में रखते हैं और अब हम रेसिपी को कंटिन्यू करते हैं। तो अब हम लेंगे एक बॉल और उसमें हम लेंगे दही। दही को एकदम अच्छे से फेंटना है। तो मैंने यहाँ पे एक कप दही ली है और यहाँ पे आप एकदम ताज़े दही का यूज़ करें, खट्टी दही बिल्कुल भी ना लें, नहीं तो उससे अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। और इसको दही को एकदम अच्छे से फेंटना है ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहे, एकदम स्मूथी और एकदम क्रीमी हो जाना चाहिए दही। आप चाहें तो दही में पानी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नहीं डालूँगी क्योंकि खीरे में ऑलरेडी पानी रहता है, तो खीरा इसका टेक्सचर बढ़िया कर देगा। तो चलिए अब हम सारे खीरे को डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ। अब डालेंगे इसमें नमक स्वाद के हिसाब से, जो नॉर्मली रोज़ खाते हैं सफ़ेद वाले नमक वो डालेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीनी, आधी छोटी चम्मच के आसपास। इतना नहीं डालना है कि मीठा हो जाए, बस थोड़े से चीनी डालना है। और थोड़ा सा डालेंगे सेंधा नमक या काला नमक। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से चाट मसाला, बिल्कुल थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और अब बारी आती है हमारे रायते के मसाले डालने की। तो आप जितना भी चटपटा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे रायते के मसाले को एक छोटी चम्मच के आसपास डाला है। तो अब हम इसको मिला लेंगे इन सारी चीज़ों को। मैंने यहाँ पे अभी लाल मिर्च ऐड नहीं किया है, आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च डाल सकते हैं या चाहें तो हरी मिर्च भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। आप इसको थोड़ा सा और हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें प्याज या फिर थोड़े से फ्रूट वगैरह भी डाल सकते हैं। और अब हम इसके लिए तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे हम पैन में डालेंगे तेल और इसके साथ ही डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और आधे छोटे चम्मच सरसों के दाने और थोड़े से लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे घी से भी तड़का लगा सकते हैं। मैंने लाल मिर्च पाउडर इसलिए डाला है कि थोड़ा सा कलर इसका अच्छा आएगा। और थोड़े से हरे धनिया के पत्ते डाल दिए। आपके पास अगर कढ़ी लिप्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं यहाँ पे। और तड़का थोड़ा सा ठंडा होने के बाद रायते के ऊपर इस तरह से डालेंगे, ये देखिए। और ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। आप चाहें तो इसे किसी भी मिट्टी के बर्तन में बनाकर रख सकते हैं, जिससे कि इसका और भी स्मोकी फ्लेवर आएगा। लेकिन मैंने खीरे को रोस्ट करके बनाया है तो बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आया है इसका। कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ राजमे वाली पुलाव की रेसिपी शेयर की थी, तो मैंने इसी रायते के साथ उस पुलाव को सर्व किया था। तो ये रायते की रेसिपी बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ही लाजवाब लगते हैं। आप इसे बिरयानी के साथ या फिर रोटी पराठे किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये बहुत जल्दी बन करके तैयार भी हो जाता है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इसे। चाहें तो इस पर सर्व करते वक्त थोड़े से रायते का मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से लाल मिर्च के पाउडर स्प्रिंकल किया है और ये देखिए, ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं। जैसा हम लोग शादी पार्टी में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही इसका टेस्ट है और लुक भी वैसा ही है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.